हेलो ये नमस्कार साथी हो स्वागत है आप सबों का आपका अपना यूट्यूब चैनल थिंग सेखिल में दोस्तों आपमें इसी बहुत ऐसे चाटने हमें मेल किया कि सर एंडिये की जो लास्ट स्टेज होनी चाहिए 20 से 25 दिन में वों हम क्या सब्जिक्ट पर दे मlee कैसे रेंस करेंसर कितना चीज है हमें समझके नहीं आता है दोस्तों एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अंडिय की दियारी आप 20 से 25 दिन में नहीं कर सकते हैं लेकिन दोस्तो आप आराम से बैठे तो नहीं रह सकते हैं, रो तो नहीं सकते हैं, क्योंकि दोस्तो हम लोगों का काम है, कम बैक करना, तो हम 20 से 25 दिन में जितना संभव हो सकता है, we can do that, चलिए दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊगा कि आखिर 15 से 20 दिन जो बचा हुआ है, उसमें क्या करना, अब उसके दिमाग में प्रशना है कि सर आज 15 तारिक ही है, ठीक है, और इसके बाद भी दोस्तो आप कहेंगे कि सर इसके बाद भी तो तीसा मैना है, तो 16 दिन इधर है, फिर उधर 5-6 दिन, 10 दिन है, तो सर इसमें कैसे आप बोल रहे हैं है, मैं ऐसा लिए बोल रहा हूँ कि 20 दिन में तयारी करो, NDA निकालो, ठीक है, हाइप मत बनाइए, लेकि चीजों को समझेगा, कि किस प्रकार से आप 20-25 दिन बैठे ने रह सकते हैं, तयारी कर सकते हैं, अगर आपका वोट खतम हो गया, तो चले, सुरुआत करते हैं, दो भूल जाई, आपसे नहीं निकलेगा, ठीक है, दूसरी बात कि आप multiple videos नहीं चूच कीजे किसी भी teacher का, आज मेरा देख लिए, कल किसी और का देख लेंगे, परसुत, किसी और का देख लेंगे, ठीक है, किसी teacher को follow कीजे, चाहाए आप हमसे English पर रहे, थमी को follow कीजे, किसी आप teacher से पढ़े, उनको follow कीजे, तीसरी बात कि आप previous year paper नहीं करेंगे, आपका result नहीं होगा, ठीक है, ओके, तो छलिए हम आगया बात करते ही, कि NDA की last 20 दिन में हमारा plan क्या होगा, मैंने आपको पहले गो दिया, दो paper होते, एक maths के और एक आपके gate के, ठीक है, दोस्तों, आप मेरे बारे में खोड़ा जान लेजिए, मैं लगातार 18 साल से लगवग मैं NDA को पढ़ा रहा हूँ, ठीक, NDA के छात्रों को पढ़ा रहा हूँ, इसके अलावा मैं एक teacher भी हूँ, लगवग मैं 13-14 साल, 15 साल की उमर से पढ़ा रहा हूँ, आज मेरा उमर 22 साल है, तो ल प्रकार से मैथ में हम क्रेंगे, दोस्तों, देखें, मैथ में 120 कोस्चन होता, और 120 में आप 120 दिम में नहीं कर सकते हैं, तो आपको आसानी होगा उन चीजों को करने में, ठीक है, ओके, तो चलिए हम लोग यह देखते हैं, कि आखिर हम किस तरह से MDA के मैथ पेपर को पर चुके होंगे, तरीका मैं बदलबाओंगा आपसे, ठीक है, देखें, 40 से साट कुछें हम लोग को ultimate target रहे हैं, क्योंकि इस इतना अगर ले आएंगे सही सही, तो हम मैथ को प्रॉस्ट कर देगा, ठीक है, ओके, देखें, सबसे पहले अगर आप मैथ की तयानी करने दिय कुछ important topics तुम्हें shortlist की जाहूं, इसका पीवाई की कर लेजाएं, पीवाई की कहने का क्या मतलब तर previous questions को कर लेजाएं, ठीक है, अब यहां पर कुछ topic मैं measure कर रहा हूं, उसके कुछ subtopics भी हैं, ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले आप trigger head and distance को ज्यादा पढ़िए, क्योंक कि आसान question आएंगे, ठीक है, ऐसा नहीं कि आसान मतलब कुछ भी आजाएंगे, मतलब 21 के second जैसा नहीं रहेगा, moderate नहीं रहेगा, ठीक है, ओके, rigor head and distance को अच्छे से कर आपने पढ़ा है, ठीक है, नहीं पढ़ा है, किसे particular teacher को जाईए, देखिए, बहुत सारे YouTuber teacher है, जो मैं स question आजाएंगे, ठीक है, तो आप आराम से चीजों कर रहेंगे, यहां से पहुंस तक आप, यहां तक आराम से आप 20-25 question कर लेंगे, ठीक है, उससे कहीं जादा ही कर लेंगे, ठीक है, अगर आप पैटिश डिटर में तो अच्छे से revision करते हैं, लेकिन सारसात में पढ़ने का आप लेकिन 2D3D में आपको बेसिकलि अगर आपको सबसे पहले तो पीवाइक कर लेंगे, उसके बाद आप यह पोटेंट जो फर्मुले इसे ठीक है, पीवाई प्यू अधार पर उसको कीजी, क्योंकि देखिए, जहां तक मैंने इसे पढ़ा है, अगर आपको 2D3D का फर् पूडी में कोई सब चीज परेंगे, उसके बाद प्लेन बगएर आप पर लिए, उसके बीच में सौटेंस डिस्स का फर्मुला पर कोस्ट्यो डिरेक्ट लिया जाते है, ठीक है, ओके, इसके अराबा दोस्तों आपको क्या करने है, कैल्कूलस में आपको दो पाट होते है, अपको पूदि बीना मतनकि 15-20 में कल्कूलस नहीं खतम कर सकते हैं, इसको खतम करने हैं, चार-पांच मैंना चाहिए, अच्छ यह से, उससे बीच जादा है, ओके, आप इसमें दो किताब होते है, इसके बीच्श का इसका है इसका लावन रहें और उपहिनीमा है, इसके ल पर दोस्तों इसमें भी कुछ चीज हैं जैसे कि आप डबल इंट्रिकेशन परते हैं या आप यह आप में नहीं आरा लेकिन इंट्रिकेशन आप जो पर दें उसमें खासकर कि जो इस सोलीशन होते सोलीशन अब्जेक्टिव के थुरू आप कर सकती है इसलिए तो मैं बार बार क्याता हूं कि फोकस कीजिए आपको फूद ही पता चल जाएगा कि इसमें क्या चीजिस पर ना ठीक है ओके एस्टेटिक्स और प्रॉब्रेटी इससे भी दस कोस्टन आते हैं आप सबसे पहले प किजिए आपको फूद पता चलेगा हमें क्या परना है एक दो दिन मीने एक दिन में पूरे चार से पांच गट्टा लगेंगे पीवाएक की खतम हो जाएंगे किसी बीजिए सकते हूं ठीक है उसके बाद जिपने भी 100 रिविजन इसके लिए हैं स्टेटिक्स और प्रॉब पंद्रे गंटा देना जो नहीं बच्चे ठीक है दस से पंद्रे गंटा में फोर तुफाइब अगर आपने कुछ ने परा तो दो तीन गंटा लेक्टिर देखिए बाग की प्रैक्टिस किज़े ठीक है आपको मेनत करना परेगा एंडिये में आप जा रहें ठीक है अगर आप अपके शांस दिशाले की कोसिस में चांस दे सकते हैं ठीक है अगर आप जीकी की बात करेंगे जीकी में भी दोस्तों हमारा दुपे बचास कोश्चन में आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा सबसे प्लेश पर क्लिंच बनाना पड़ेगा वाटेश तो पकर अखिर भईया क्या पुछेगा क्या फ्री में मिल रहा है फ्री में मिलने वाला जैसे आपको इंग्लेश के लिए कुछ नहीं करना आपको किसी पर फोकस करना मेरे जो पिछले साल के मतलब माप की जगा मैंने जो बियालिस लेक्चर एंडिये की खासकर इंग्लेश का फ्री में लिया है यह अपको जाकर उससे देखने के बाद जो भी है उसके साथ प्यूए क्यो हुआ 2016-2019 तक के पिछले साथ प्रस्वन पत्र को कीजिए आप हमसे जाता ज्यान आपको हो जागा कि साइंस में चुली परना क्या है ठीक है इसके अराबा आप इंसियाटी कीजिए ठीक है बाहरी वीडियो में मत जाईए क्या बोल रही कोई ठीक है you have to focus these things मैंने analyze किया मैंन इस दिन पचिस दिन में दोनों एंसियाटी पर रहोगे ठीक है एक दो बार पर रहोगे अगर अच्छे से आप इस पर देतों पांच गंटा इदर देना है और बागी कि आपको जो भी है मान लीजिए कि खाने पीने में चला गया 15 गंटा लगाता आप नहीं पर सकते लेकि इस चीटी और पिक्स फोर्स लॉजक मोशन सांट वेव उप्टिक्स और उसके बाद 50 को फाइव और फैवनेड पॉस्चिन अप्टिक है अलग अलग इग्जाम वी जो 500 पुस्टन आते ठीक है ओके बड़िया बढ़िया अग्जाम जैसे से सी हो गया सीडियास एक्जाम ह ज़्यादर फोकस करना उसके बाद की वेश्टी उसके बाद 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 करते थे 20 दिन में आप प्यस्टी नहीं कर सकते ना जोगराफी में ठीक है तो करना के ताप को रीवर्ट सिस्टम्स के बारे पर भारत की नदी पना लिए जैसे वेस्ट परिव नदी कर ठीक है या सफलच कहां से निकाल यह सब्सक्राइब कर ठीक है उसके बाद रॉसरा नमर किस का तक पौन मानव निर्मित पौर्ट है को उस तरह से ठीक है ओके जो चीज़ें इसके बाद एस्टेट के बारे पढ़ लें जैसे हमारे seven sister states हैं ठीक है और बाकी population उनका density forest इतने किसमें कितना है को नम्मर वन पर किस चीज के production में वह ली इस तरह के कुछ यो आते हैं ठीक है इसके अलाबा इस भी ध्यान देना है population and sex ratio ठीक है okay उसके जाथ forest cover forest cover इसके इसके natural vegetation कहां पर है जिसे tropical deciduous forest tropical आपका अलग लग जो है tropical mangrove बगएरा यह जितने भी आपके forest conservation बगएरा है ठीक है apart from this what you have to focus उसके बाद इस size and location जैसे की आपके जो हैं इंडियने standard time इसको किन किन राज्यों से पास करता है इन चीजों को ध्यान में रखेंगा ठीक है इसके अलामा दोस्तों इस्ट्रेट्स जैसे बलबकार हो गया ठीक है बास स्ट्रेट हो गया उसके बाद बाद मंदेब हो गया ठीक है तो अलग अलग स्ट्रेट्स बगार ठीक है ओके इंग्लेस चैनल की जो कुछ भी है आपको उसे रिविजन करने ठीक है अब रॉक सिस्ट्म ठीक है देखिए स्ट्रेट के बाद मॉंटें भी कर सकते हैं जैसे कौन मॉंटें किसको अलग करता है जैसे यूराल मॉंटें हो गया ठीक है काके छीजे फ्लेट से हंसार आपके चुना थे मेजर को ने मईरल को ने एक टेक्टोनिक अचिवीटेंस क्या होते हैं यह कैसे निर्मान होता है इन तमाम चीज़ों पर आपको आपको तो नहीं निकल पाएगा ना चली जब तक आप वाईक्व्य करोंगे समझ नहीं पाऊगे वाट इस एक्जाम एक्जाम यह है क्या हाओ क्रेकिट ओके किता भी इंट दे लो कि कुछ समझ नहीं आगा जब तक प्याइक नहीं करो कि परने का तो भाई भंडार है ठीक है ओके यह चीज़ों आपको ध्यान रखना है चले आगे चर्चा करते हम थोरा सा किसके बार है इति इतिहास में किन की टॉपिकों फ़र है दोस्तों लगवग 15-20 साल के पेपर को मैंने अनलाइज किया है दो तीन दी चार दिन मुझे लगे पाल दिन लगा ताम में काला था तिन तीन गटा दो दो गटा देगा ठीक है उससे मुझे पता चला कि भाई इतिहास में अक्सर किन अनलाइज कर दोस्तों आपके गवर्नर जेनरल से अधिक कुछ आती है और भाईसरा जो थे को ठीक है इसके पैरलेल में दोस्तों क्या किये जाते हैं आपके मुखे ध्यान दिया जाते हैं 1857 के विद्रोग पर कि 1857 का जो रएवोर्ट हुआ था यली विद्रोग जो हुआ था उसके क्या पर्वुक कारण थी ठीक है इसके बार जो आप बात करेंगी तमांट भी कॉप को बन रहे ठीक है जो मैंने राइस किया वही बता रहा हूं कि हरसार इस तरह से कुशन आते हैं इसके अलाबा दोस दोस्तों जो ध्यान दिये जाते हैं आपको मैं लगों पांसे दश टॉपिक बताऊंगा इंडियन नेशनल कॉंग्रेस ठीक है इसके कौन सी सेसर में किस चीज़ का डिवान हुआ आपको ये चीज़े ध्यान में रखेंगे ठीक है इसके अलाबा दोस्तों आप इसी में एक ओर चीज़ा दीजी एक उपोडेंटंट प्रस्नाइटिव जो प्रस्नाइटीज रहें ह没有 t kept जुब प्रस्ते समेर्य जैसे की बाबासौंभी रहां मांभी इसके अलाबा दोस्तों आपको क्या घ्रला लाला राजपतर आई सबस्क्राइब है उनके बारे में थोड़ा आपको अधियर कर देना इसके अलावा दोस्तों आपको क्या करने हैं बहुत बहुत समझेगा इसके अलावा जो आपके बुक्स रहे हैं खासकर कि मोडरिंडिया के टाइम में लिखे हुए भूक ठीक है उन बार दोस्तों economic influence ठीक है economic influence अब देखिए मैंने इस बात को आपको नहीं बताया इकने मीक इंफ्ल्यूएंस आप गबर्न सब्मेंट काने लाट कि लगाया कोब डोक्तरा इन ऑलेस लगाया ठीक है को शबूसेटरिय लाइस लगाए जोब आप पर सकते इस चीज को पर्लेलो ट्राइघ क bessऴ से लाइघे विजए नगर अपे इसके अलावा दोस्तों जो भी आपका मतलब रहे हैं तृच के जो भी ट्राल रहे है वी इस से अपने भारत में आई जैसे इन इसके अलाब दोस्तों कि कौनसा राजा क्या चीज लगाया या किस से बैटर लुए यह एरेंस फॉर्मेंट में आपका याद होना चीजिक कब बैटल अप पाने पत हुआ यह इन तवाम चीजें यह सब याद आदा चीजिक है अनिसेंट इंडिया में आपको ज्यादा कुछ नहीं कर रहे हैं इसमें भी आपको जो है बुदीजम जैनिजम इसके अलावा दोस् इतना आपको काम करने ठीक है ओके यह चीज़ करके देखेगा यकीन मानी दोस्तों आपको अच्छा रिजल्ट आएगा यह मैंने बहुत ज्यादा मेहनत किया इसके पीसे ऐसे मैं कुछ भी आप नहीं बना रहा हुँ ठीक है आपको डिफेंस में जैसे करेंट अपको डिफ प्रस्पोर्स के बारे में अध्यान करना इसके अलावा कुछ मत बना ठीक है यूज्याली आपके एक्जाम में ऐसा कुस्यों नहीं आता कि अर्वियाई की गवर्न किसे बनाया गया है उसके बाद पेटियम का कौन क्या बना है ठीक है इस तरह की चीज़ी नहीं आती ता प 20-25 दिन में अच्छा कर सकते हैं तो धन्य बाद आप सभी हमें इतना समय दिया आप कैसा लगा आप कमेंट में जरूर कीजेगा ठीक है और प्लीज आप लोग से बुचारे से कि आपके निगेटिव मत होई है ठीक है तैयार है अच्छे से कीजे इस बार नहीं तो अगली ये आप लोगा दो में तीक है तैयां की